ललितपूर की थाना नाराहट छेतर अंतरगट हाईवे के पास एक ऐसा मडर हुआ जिसका पुलिस ने आज खुलासा करते हुए वितक की पत्तिवा साले को गिरफ्तार किया जब कि तीन अनिस सभी फरार बताए जा रहे हैं पताते चले कि 6 फरवरी 2020 को थाना नाराहट छेत अंतरगट गोना रेस्ट हाउस के पास एनस चववालिस पर बुलेरो गाडी में मिले 45 वर्षी युवा के सभ ने पूरे इलाके में हड़कम मचा दिया था मौके पर पहुची पुलिस ने सब की सिनाथ की तो उसकी पहचान मद्यपदेश के सागर चिले के थाना अटा निवासी देविन सिंग के रोप में होई परताल में पता चला कि मिलतक पेशी से पत्थर वेवसाई है पुलिस ने मामने का कुलासा करते हुए बताया कि मिलतक की हत्या उसकी पत्नी ने अपने प्रेमी और अपने भाई उसके दोसातियों के साथ मिलकर की थी पुलिस की परताल में कुछ ऐसी बाते भी आई सामने जिससे रिष्टे तो शर्मसार हो ही जाए साथ में भाई बहन जैसे परवजर रिष्टे पर भी दाग लग जाए ललिकपूर से समवाद दाता प्रवीन डाठोर की रिपोर्ट कोमर यह इंवाल थे इस हत्या की पीछे जो वजय बताई जाती है कि मिरतक अपनी पत्नी को मारपीट करता था और कुछ अवैस संबंदों का शक्त पत्नी को था इस कारण को लेके पत्नी अपने पत्नी को मरवाना चाहती थी और अपने भाई से इस बात का जिकर किया यह जो सुरेंच सिंग इन से जिकर किया और एक प्लानी के तहट वहां से अटा से मार के बोलेरो को हमारे नारट शेस में लाके छोड़ा गया इस घटना में दो गाड़ियां भी जो हायर की गई थी जो ट्राइवर्स थे उन्होंने भी इस बात की पुश्टी करी कि हाँ यह लोग में यहां तक आये थे अलाकि घटना से गाड़ियां दूर छोड़ भी गई थी उसको यह बतानी कि घटना में क्या हुआ है लेकिन उन्होंने यह बात बताई कि हाँ यह इन्वार्ड है तो इस तरह से घटना को खुलासा हुआ और जब इनसे पूश्टाश की गई मृतक की पत्नी से जो मुगर्मे की वादनी है उसने भी शुकार किया हांसा बहुत बड़ी गर्तिम उससे हो गई और इस चीज को अनोने शुकार किया और यह अभिवक सुरेंसिंग भी इनोने इस बात को सुकार किया है इन दोनों को हम भुग जेल भेज रहे हैं और शेष जो अनन कर दोड़ेश माल काने